हलो फ्रेंज चे माता दी कैसे हैं आप सब दोस्तों नवरात रहे माता को सब अपनी अपनी तरफ से अपने अपने धेरो प्यार के साथ माता रानी को मना रहे हैं और माता रानी सब के घर में प्रवेश कर चुकी है दोस्तों दस्तक हो चुकी है माता रानी की माता रानी आ गई है अब उन्हें खुब मनाईए खुब प्रेम से उन्हें भोग लगाईए उनकी सेवा पुझा करिए और देखें दोस्तों कैसे आपकी जीवन की विग्न बाद जो आप सब्तमी, अश्टमी और नौमी के दिन अगर कर लेते हैं, तो आप देखेंगे आपके जीवन में बहुत सारे पॉजिटिव बदलावा सकते हैं, दोस्तों हम रोज माता रानी को तो मनाते ही हैं, साथ ही साथ अगर राशी के अनुसार आप माता की अराधना करते हैं, तो माना जाता है आपके जीवन में बहुत जल्दी शुब प्रभाव देखने को मिलते हैं, दोस्तों सब्तमी, अश्टमी और नौमी तीन दिन आपको ये उपाए करने हैं, धान से सुने कौन सी राशी वाले को क्या उपाए करने हैं, सबसे पहले बात करेंगे मेश राशी का पाठ करना चाहिए, अपनी राशी ग्रह के अनुकूल आपको लाल या पीले रंग के वस्तर पहनने चाहिए, और अगर आप डांडिया खेलने जाते हैं, दोस्तों, तो डांडिया खेलते समय आपको डांडिया लाल चंदन या खेर की लकडी का आप डांडिया यूज कर और मेश राशी वाले महाविद्या की साधना के लिए एक छोटा सा मंत्र बताती हूं उसका जब करें मंत्र है रिंग स्ट्रिंग हुंग फट इस मंत्र का आप जब करें दोस्तों आप देखेंगे रोज आपको 108 जब करने हैं दोस्तों बात करने वाले हैं व्रिशब राशी वालों के लिए व्रिशब राशी के जातक हैं दोस्तों अगर आप तो आपको महागौरी माता की विशेश उपासना करनी चाहिए नवरात्र के दिनों में ललिता सहसर नाम का पाठ करना चाहिए और आप अपनी राशी ग्रह के अनुकूल गुलाबी या सफेद रंग के कपड़े पहने डांडिया खिलते समय आपकी डांडिया गुलर के पेड की लकड़ी की ले और साथ में सफेद कपड़ा मांद ले तो आपके लिए बंबं करने वाला होगा दोस्तों महागौरी माता की अविवाहित कन्याओं की अराधना करें तो उन्हें अत्म उत्तमवर की प्राप्ती होती है यदि राशी वाले साधना करना चाहते हैं तो श्री विद्या यानि शोडशी देवी की साधना करनी चाहिए व्रिशब राशी वाले महाविद्या की साधना के लिए एक चोटा सा मंत्र बताती हूँ, वो जप करें मंत्र है एंग क्लिग सौ हरे रंग के कपड़े पहने और डांडिया खेलते समय अपा मारग की लकड़ी का डांडिया यूज करें तो आप देखेंगे साथ में हरा कपड़ा बान के लिए अति उत्तम रहने वाला है मा प्रमचारिनी की उपासना करने से ज्यान और विद्या के अवरोध दूर हो चाते हैं और यदि ये राशी वाले साधना करना चाते हों तो भुवनेश्वरी देवी की साधना करने चाहिए दोस्तों मितुन राशी वाले महाविद्या की साधना के लिए बस एक मंतर का छोटे से मंतर का जब करें और वो है एंग ग्रिम दोस्तों बात करते हैं हम करक राशी वालों की यदि आप करक राशी के जातक हैं तो दोस्तों आपको शेल पुत्री माता की उपासना करनी चाहिए और लक्षमी सहस्तर नाम का पाठ रेगुलर करना चाहिए अपनी राशी ग्रह के अनुकूल सफेद या हलके रंग के कपड़े पहनने चाहिए और डांडिया खेलते समय आपको डांडिया पलाश या सफेद चंदन के लकड़ी की होनी चाहिए लकड़ी के डांडियों पर आप सफेद कपड़ा बान लें आप देखेंगे कैसे चमतकारिक आपके चेंजिस आते हैं लाइफ में और यदि राशी वाले साधना करना चाहते तो आपको कमला देवी की साधना करनी चाहिए करक राशी वाले महाविद्या की साधना के लिए एक छोटा से मंत्र का उप्योग करें तो अति उत्तम रहेगा वो है ओम श्रिंग दोस्तों बात करेंगे हम सिंग राशी वालों की यदि आप सिंग राशी के जातक हैं तो आपको कुश मांडा माता की विशेश उपासना करनी चाहिए और नवरात्र की दिनों में दुरगा मंत्रों का जब आप करेंगे अपनी राशी ग्रह के अनुकूल पीले रंग के कपड़े पहनेंगे और डांडिया खेलते समय आकड़े के पेड़ की लकड़ी से डांडिया खेलेंगे तो आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है दोस्तों यदि ये राशी वाले साधना करना चाहते हैं तो आपके लिए माता बगला मुखी की आपको साधना करनी चाहिए सिंग राशी वाले महाविद्या की साधना के लिए एक छोटा सा मंत्र का जप करें और मंत्र है ओम रिंग बगला मुखी सर्वदुष्टा नाम वाचम मुखम इस मंत्र का जप करें तो आप देखेंगे आपके जीवन के सारे जितनी निगेटिव इनरजी है जितनी मुसीबते है वो चुटकियों में दूर होकर के आपके जीवन में सुक संपत्ती का वास हो जाता है दोस्तों बात करते हम नेक्स्ट कन्याराशी वालों के लिए जात्र के दिनों में लक्षमी मंत्रों का जप करना चाहिए आप अपनी राशी ग्रह के अनुकूल हरे, सफेद या हलके रंग के कपड़े पहने और डांडिया खेलते समय आपके डांडिया अपा मार गया आंधी जाड़ा की लकड़ी की होनी चाहिए जो आपके लिए अति उत्तम होगा यदि राशी वाले साधना करना चाहते हैं तो चतुर्त महाविद्या भुवनेश्वरी देवी की करनी चाहिए और कन्या राशी वाले महाविद्या की साधना के लिए एक छोटे से मंत्र की उपासना करें बात करते हम नेक्स्ट तुला राशी वालों की दोस्तों यदि आप तुला राशी के जातक हैं तो आपको महा गौरी माता की विशेश उपासना करनी चाहिए नवरात्र की दिनों में काली चालीसा या सब्त शती के प्रथम चरित्र का पाठ करना चाहिए आप अपनी राशी ग्रह के अनुकूल सफेद और हलके रंग के कपड़े पहने और डांडिया खेलते समय सफेद पलाश या सफेद चंदन की लकडी का डांडिया से खेलें तो आपके लिए बहुत ही लाबदायक होने वाला है यदि राशी वाले साधना करना चाहते हैं तो सोडशी देवी की करें और तुला राशी वाले महाविद्या की साधना के लिए एक छोटे से मंत्र का जब करें एंग क्लिंग सौंग दोस्तों बात करते हैं नेक्स रासी यानि की व्रिश्चिक राशी वालों की यदि आपकी राशी व्रिश्चिक है तो दोस्तों आपको सकंद माता की विशेश उपासना करनी चाहिए नवरात्र के दिनों में दुर्गा सब्त शती का पाठ करना आपके लिए बहुत ही अनुकूल रहता है और अपनी राशी ग्रे के अनुकूल लाल और केसरिया रंग के कपड़े पहनने चाहिए डांडिया खेलते समय आपकी डांडिया खैर की लकड़ी की होने चाहिए तो आपके लिए अति उत्तम रहता है और यदि यह राशी वाले साधना करना चाहते हैं तो तारा देवी की करनी चाहिए विश्चिक राशी वाले महा विद्या की साधना के लिए श्रिंग रिंग स्त्रिंग हूंग फट इस मंत्र का जप करें बात करते हैं धनूर राशी के जातकों के लिए धनूर राशी के जातक हैं तो आपको चंद्रगंटा माता की विशेश उपासना करनी चाहिए और नवरात्र के दिनों में दुर्गा संबंदित मंत्रों का यथा विदी अनुष्ठान करना चाहिए आप अपनी राशी ग्रह के अनुकूल पीले रंग के कपड़े पहने और डांडिया खेलते समय पीपल की लकड़ी से डांडिया खेलेंगे तो आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है दोस्तों यदि ये राशी वाले साधना करना चाहते हैं तो कमला देवी की करनी चाहिए और धनु राशी वाले महा विद्या की साधना के लिए एक छोटे से मंत्र की उपासना करें और मंत्र है श्रिंग दोस्तों बात करते हूं मकर राशी की यानि की मेरी राशी अगर आप मकर राशी के जातक हैं तो आपको काल रातरी माता की विशेश रूप से उपासना करनी चाहिए और नवरातर के दिनों में नवाण मंत्र का जब करना चाहिए यथा विदी अनुष्ठान करें और अपनी राशी ग्रह के अनुकूल नीले रंग के कपड़े पहनें डांडिया खेलते समय शम्मी के पेड़ की लकड़ी से डांडिया खेले दोस्तों तो आपके लिए अतियुत्तम रहने वाला है यदि ये राशी वाले साधना करना चाहते हैं तो मा काली की देवी की साधना करनी चाहिए मकर राशी वाले महाविद्या की साधना के लेए छोटा सा मंत्र का जप करें वो है क्रिंग कालिकाए नमहा दोस्तों बात करते हम कुंब राशी वालों की अगर आप कुंब राशी की जातक हैं तो आपको काल रात्री माता की विशेष उपासना करनी चाहिए नवरात्र की दिनों में देवी कवच का पाट करना चाहिए और अपनी राशी ग्रे के अनुकूल काले या गेहरे नीले रंग के कपड़े पहनने चाहिए डांडिया खेलते समय शम्मी के पेड़ की लकड़ी के डांडिया खेले और राशी वाले अगर साधना करना चाहते हैं तो मा काली देवी की उपासना करें कुम्ब राशी वालों को महा विद्या की उपासना के लिए साधना के लिए मंत्र का जप करना चाहिए क्रिंग कालिकाई नमहा नेक्स हम बात करते हैं दोस्तों मीन राशी last but not the least मीन राशी यानि पिस्स की दोस्तों और पिस्स के लिए चंद्र घंटा माता की विशेश उपास्ता करने का नियम होता है नवरात्र के दिनों में हरिद्रा की माला से बगला मुखी मंत्र का जप करना चाहिए अपनी राशी के अनुकूल केसरिया पीले या हलके रंग के कपड़े पेने और डांडिया खेलते समय आपकी डांडिया पीले चंदन के लकड़ी की हो जाए तो आपके लिए अति उत्तम रहने वाली है दोस्तों यदि आप साधना करना चाहते है तो माता कमला देवी की साधना करें और मीन राशी वाले महाविद्या की साधना के अपने friends और family सभी से फटा फट इन वीडियो को जरूर शेयर करना है क्योंकि हमें नहीं पता कौन अगर राशी के अनुसार उपाए करें तो किसको सूट करेंगा और किसकी life में changes आ जाएंगी कर लीजे उपाए दोस्तों खिल खिलाते रहें, मुस्कुराते रहें किसी भी तरह के questions हो, मुझे इस वीडियो के नीचे जरूर लिखके पूछ लें और हाँ दोस्तों सब्सक्राइब करके रखें ताकि आप और मैं आने वाले वीडियो के तुरू कनेक्टेड रहें बोल ये दुर्गे मात की जै जै माता दी